सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों बड़ी खुशखबरी है और बड़ी जानकारी है कि CISF head constable ministerial 2022 की जो भर्ती आई थी, फाइनल उसका डॉक्यूमेंट और फिजिकल का डेट जारी हो गया है, नोटिस जारी कर दिया गया है। तो बड़ी खुशखबरी है और बड़ी जानकारी। दोस्तों आज हम आप लोगों को इस वीडियो में सारी चीज़ें बताने वाले हैं कि आपका एडमिट कार्ड रिलीज कब होगा, एडमिट कार्ड डाउनलोड कहां से होगा और किस डेट से आपका फिजिकल और डॉक्यूमेंट शुरू हो जाएगा। साथ में पूरे भारत में कितने फिजिकल सेंटर बनाए गए हैं। जैसा कि हम आप लोगों को हर बार जब भी हम वीडियो बनाते हैं तब आप लोगों को बताते हैं कि पहले आप लोगों को हाइट होगा, वेट होगा, चेस्ट होगा, रनिंग नहीं होगा और फिर आप लोगों का डॉक्यूमेंट होगा। और हम आप लोगों को बताते थे कि जनवरी में आप लोगों का फिजिकल होने की संभावना है और फाइनली शॉर्ट नोटिस आ ही गया। तो चलिए चलते हैं नोटिस पे और सबसे पहले बता दें कि आप लोगों का जो एडमिट कार्ड है वह यहीं से डाउनलोड होगा। यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के, पासवर्ड डाल के और ये कैप्चा कोड जैसे ही फिल कीजिएगा तो आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। तो ये एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा कब से, चलिए चलते हैं नोटिस पे और दिखाते हैं आप लोगों को सारी जानकारी। तो फिजिकल की सारी जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देख सकते हैं दोस्तों यही वो नोटिस आप लोग ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पर आप लोग कुछ धुंधला दिख रहा होगा, recruitment ASI steno head constable ministerial 2022। और देखिए यहाँ पर दिया गया है तीस एक दो हज़ार तेईस से आप लोगों का फिजिकल शुरू हो जाएगा। समझ गए, कुल बासठ सीआईएसएफ के रिक्रूटमेंट सेंटर बनाए गए हैं पूरे भारत में। और दोस्तों जहां पर आप लोगों का सीआईएसएफ फायरमैन ग्यारह सौ उनचास पोस्टों का फिजिकल हुआ था, वहीं पर आप लोगों का फिजिकल होगा CISF head constable minister 2022 के लिए। यहाँ पर देख लीजिए दिया गया है तीस एक दो हज़ार तेईस। तो समझिए दोस्तों आप लोगों को बीस एक दो हज़ार तेईस को आप लोगों का एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा सीआईएसएफ के रिक्रूटमेंट वेबसाइट पर। समझ के 20 जनवरी को आप लोगों का एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। कुल बासठ फिजिकल सेंटर बनाए गए हैं पूरे भारत में। जहां पर आप लोगों का सीआईएसएफ फायरमैन का हुआ था वहीं जगह पर आप लोगों का फिर से फिजिकल होने वाला है। समझ गए, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सारी चीज़ें यहाँ पर बता दी गई है। तो मिलते हैं आप लोग इस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना फिजिकल हाइट वेट और डॉक्यूमेंट की लिए तैयार हो जाइए और नेक्स्ट वीडियो हम आप लोगों को डॉक्यूमेंट के लिए बना देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।